किуса है डोबस्तों आज हम एक बार फिर से बात करने वाले इस शेयर से लेटिर जिसका नाम है इंजीनियर्स इंडिया लीमिटहर अच में आपको इस पड़ीडियर बता रहो हैं क्या इससे पहले हमने इस शेयर को दिया था, ओके यहाँ पर इस से रिलेटेड वीडियो बनाई थी, क्या मेरे पास है, क्या नहीं है, इस सब चीज से रिलेटेड बाते करेंगे, बट बिफोर दर वीडियो में आगे बढ़े, मैं हमेशा की तरह आप से रिक्वेस्ट करूँगा, कि I am Small Cap Investor, चैनल को सब्सक्राइब, बैल आइकन को ही टॉल को नोटिफिकेशन ओन करें, ताकि इस तरीके के वीडियो आपको मिलते रहा, और हम इस चैनल पे इस Small Cap Share से लेटेड वीडियो लाते रहते हैं, आपके सामने नही नहीं Share प्रिजेंट करते रहते हैं, उनकी Analyze करके आपको सिखाते रहते हैं, तो वीडियो को सीखने के लिए वीडियो बनाई जाती है, जाके देखिए, वहाँ से सीखिए, और बारीकिया सीखनी है अगर, क्यों, क्या, कैसे के जवाब चाहिए, क्योंकि जब तक आप ये जवाब नहीं लेंगे न, Share क्यों भागते हैं, Share क्यों करते हैं, कोन से Share भागते हैं, कोन से गिरते हैं, क्यों लेना चाहिए, क्यों लेना चाहिए, यह आंसर जब आप ढूंडोगे न तब पैसा बनेगा तो आप क्या कर सकते हो 860540501 8169267037 दोनों नम्बरों को सेब कर लिए बेसिक्स टेक्निकल रिसर्च फंडामेंटल कब लेना है कब बेचना है यह सब कुछ मैं आपको सिखाता हुआ नजर आओंगा सारा का सारा ज्यान आपको देता हुआ नजर आओंगा 25,000 रुपे कोर्स की पीस है एक बार कोर्स किया उसके आप पीछे मुड़ के देखने की जरुवत नहीं है 3 months की handholding strategy using stock market online notes सब कुछ दिया जाएगा एक बार कोर्स को किया complete पीछे मुड़ के देखने की जरुवत नहीं पड़ेगी बार-बार मैं कहा रहा हूँ बस उसके बीज़े condition है कि एक साब का experience जैसे सखाया जाए उसके हिसाब से लीज़ेगा ताकि एक habitual एक idea आपको लगे बाकि अगर किसी को काम करना है portfolio size थोड़ा सा बड़ा है या नहीं भी है तो यहाँ पर आप एक बार contact करिए 8605-40501 8169-267-237 आपको charges कुछ नहीं है यहाँ पर एक बार बात करने के आप बात करेंगे तो हम उसके related बाते कर सकते हैं तो हम जिस share related बात कर रहें उसका नाम है engineers India क्या इससे पहले इस share related बाते करिये तो एक बार देख लेते हैं तो यहाँ पर आप जाएंगे तो आपको बतल चलेगा देखिए 100 रुपे का small cap share engineers India तो 9 महीने पहले यहाँ पर वीडियो बनाई थी और आपको बताया था engineers India से related 100 रुपे के नीचे 100 रुपे से यह share आप देखेंगे तो देखें 275 रुपे तक भागता हुआ नज़रा है अच्छे खासे ठीक है लग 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 175% के return उस particular point से बनते हुए नज़रा है क्या उससे पहले ही बताया था definitely बताया था यहाँ देखें engineers India 7 महीने पहले भी यह वीडियो बनाई थी तब भी बताया था ठीक है और फिर उसके बाद आप देखेंगे और तो भी यहाँ पर engineers और engineers India से related एक दो बार वीडियो हमने आपर मितलब बनाई है तो जाके एक बार वीडियो को देखिए आई बटन पर लिंक दूँगा तो एक बार देख लीजीगा चेक कर लीजेगा तो वहां से किस तरीके से मैंने श्रॉक्ष को पकड़ा नीचे के भाव पे और उसके बाद 244 तक लगातार भगता हुआ नजर आया पैसे बनते हुए नजर आया तो उसी चीज़ को मैं अपने कोर्स में सिखाता हूँ आगे बढ़ते तो यहां देखिए इस्टैबलेश नीचेशिफ़ में वनी थी है कंपनी ठीक है और इस लीडिंग ग्लोबल इंजिनेरिंग कंसल कंसल थैंड एंड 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 गर्मेंट हना आफो इंडिया एंड अपरेटिंग अंडर दा अच्छी का सी होल्डिंग भी है है यहां पहले हिस्सेदारी यहां पर लगातार कम होती ही नजर आई थोड़ी सी नेगेटिव बात है यहां पर आज का शेयर आप बजार किसकी वज़ेसे नहीं चल रहा है तो देखिए आप अभी भी यहां पर देखेंगे तो अब अगर मैं कहूं कि अगर इनका मतलब नहीं ही होगा ठीक है ना तो पुब्लिक के बस लगवा 25 परसंट के शेयर है यहां पर आप देखिए बाइंग सेलिंग होती रहती है ब्लॉग डील्स यहां पर देख सकते हैं ठीक है यहां पर कौन बेच रहा है कौन खरीद रहा है यहां देख सकते हैं कि DSP ट्रस्टी यह जो कं पर बेचते हुए नजर आया है तो इस चीट को आपको देखना है बाइबैक ऑफल भी आता हुए नजर आया है तो वह आप यहां पर देख सकते कि कौन यहां पर खरीद रहा है कौन बेच रहा है ठीक है तो आगे बढ़ते और जानते और इस कंपनी से लिटेट तो यहां आप इनकी वेफसाइट पर विजिट कर लीजिए तो इनके बिजनस मॉडल से लेटेट भी आपके पूरा पूरा आइडिया लग जागा इनके प्रोजेक्स से लेटेट आपको बता चल जाएगी हाना सेगमें बता चका हूँ ओईल गैस से लेटेट इतने भी सेगमेंट है यहां पर जानना है तो यहां पर जाके एक बाद सकते हैं कियो रहते हैं इससी तरीके से गय आपके सामने लाते हैं तो इस तरीके से भी भागता है, इस चीज को हमेशा यादर कियेगा हूँ. 20 का PE है, इंड़स्टी का 35 का है, तो सस्ता नजर आता है, ठीक है, 5 का Face Value है, और Dividend भी Company देती है, Debt-Free Share है, पॉजिटिव चीज यहाँ पर है, ठीक है, और आप देखेंगे, इंड़स्टी से सस्ता मिलता हूँ नजर आ रहा है, तो cheap stocks है, तो चीप stocks है, और इस चीज मैं हमेशा कहता हूँ, PE के Base पर कभी काम नहीं करना चाहिए, और ROC, ROE की बात करें, तो ठीक ठाक है नजर आता है, Maxime Chart Pattern की बात करें, तो यहाँ पर आप देख सकते है, small cap stocks है, तो long term का कोई vision बनाना मत, ठीक है, यह मत सोचना कि यह long term के vision से है, क्योंकि यह जो chart pattern दिखा रहा है, यह दिखा रहा कि भागता है, तो जब रतस भागता है, इसमें कोई दोरावाली बात नहीं है, कि 30 रुपे वाले stock 200-300 तक हो जाता है, और जब गिरता है, तो वो छीन भी लेता है उसी तरीके से, तो सही time पर निकलना और रखना वो एक कला है, वो यहाँ पर हम अपने course में सिखाते हैं, तो इस जीट को यहाँ पर आप जॉइन कर सकते हो, देख सकते हो, यहाँ पर बात करें, तो quarterly base में यहाँ पर आप देख सकते हो, लगातार company परफॉर्म कर रही है, कुछ ऐसा extraordinary काम नहीं कर रही है, अब हमेसा है ठीक ठाख यहां पर कमपनी की सेल्स हो रही है बात कर ऎंच सब्सक्ते अब रहे है Cannes रही सब्सक्राbakर यह विच्क सब्सक्रातेब्स समिवल सकते हो सकतता है यहां पर आप देखोंगे कंपणी लबघ अच्छा कासा इसे पर बैथि हुई थी ठीक है तो इसे भी हमें ध्यान में रखना है एरली बेस पर बात करें कंपनी का performance flat ही नजर आया है ठीक है पहले बीच में गिरता हुआ नजर आया था फिर इसके भागता हुआ के आस पास के बोराइंग ना के बराबर है कंपनी की इसकी positive बात है क्यों क्योंकि कंपनी को कोई इंट्रेस्ट पे नहीं करना अगर कंपनी को इंट्रेस्ट पे खना होता न तो यहां पर यह company को फिर negative में आ जाती है तो यह positive बात है working progress में 25 क्रोड रूपर लगा रखे थे investment की बात करें 1228 क्रोड का investment और cash की बात करें company के बास लवाई 1000 क्रोड की आसपास का cash flow भी यहां पर नजर आता है shareholding pattern की हम already बात कर चुके promoters भी है अना FIs भी है DIs भी है और public भी यहां पर सब कुछ decent यहां पर shareholding pattern नजर आता है तो overall अगर हम shares की बात करें श्रोड यहां पर ठीक टाक नजर आता है split की बात करें 2010 में split भी भी नहीं है दो बार यहां पर bonus भी मिला है यहां पर बात करें होता रहता है 157 पर हुआ था 84 पर डिविदेंड की बात करें लगाता कंपनी अच्छा डिविदेंड दे रही है इसका मतलब है कंपनी अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है तो यह सब चीज आप यहां पर देख सकते हैं अब बात करते हैं कंपनी के चार्ट से लेज़े चार्ट क्या गया रहा है पर उससे पहले आप से रिक्वेस्ट करेंगे कि आयम स्मॉल केप इंवेस्टर चैनल को सब्सक्राइब बैल आइकन को हिट और को नोटिफिकेशन कौन करें बाइंग सैलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं अपने फाइनशल एडवाइजर कुद की स्टाड़ी करना है चीज़ों को देखना है सीखना है यहां पर जाके वीड से लगबग 146% के आसपास के रिटन यहां पर बनाते हुए नजर आए और अभी बात करें शेयर की तो शेयर कैसा नजर आता है देखिए मार्केट में गिरावाटरी इसमें भी गिरावाटरी ठीक है तो एक मल्टीयर ब्रेकाउट भी सामने नजर आता है जो कि मैं आपको अगर थोड़ा सा बड़ा चार्ट करूंगा तो आपको यहां पर समझ में आएगा यह देखिए मल्टीयर ब्रेकाउट यहां पर होता हुगा नजर आए था ठीक है और उसके बाद यहां पर जो कि 288 के आसपास है फिर दुबारा नीचे आता हुग दिखाई दिया कि चार् से लेके 156 रुपे तक भी यह चीज़े थोड़ी बहुत गिरावट हो सकती है तो यह opportunity बनेगी bank level क्या बनेगा bank level कि अगर मैं बात करूं तो अच्छा bank level बनेगा जब यह शेयर इस particular line के ऊपर आएगा लगब लगब कितने रुपे पे 205-206-207 रुपे उस टाइम एक आगेगी तो सबसे पहले 228 फिर इसका 272 और अगर मैं थोड़ी सी picture आपको बड़ी दिखाऊं ठीक है मैं weekly chart पर जाता हूं थोड़ी सी picture को बड़ी करके दिखाता हूं तो आपको समझ में आएगा कि एक pattern बन रहा है कौन सा pattern बन रहा है यहां देखिए तो यह देखिए कब breakout होने पर ही इस तरीके का performance हो सकता है जो मैं आपको यहां पर दिखा रहा हूं और जाद है anticipate नहीं करना है और जैसे कि मैंने बात करिए कि अगले quarter के लिए numbers थोड़े से challenges हो सकते है और अगर ऐसा होता है तो share फिर और भी जाता गिरता हुआ भी नजरा सकता है तो हर तरीके क पैसा बनता हुआ नजराएगा क्योंकि multi-year breakout यहां पर सालों का होता हुआ नजराएगा तो कम share को ध्यान में रखना है बट इस तिल bank selling की recommendation नहीं है अपने financial advisor कुद की study करना है चीजों को यहां पर ध्यान से देना है यहां पर मुझे लगता है गिरावट के बाद काफी time यह आपर consolidation रहने वाली है पर जिस दिन भी निकलेगा इस लेवल से उच दिन पैसे definitely बनेगे तो वीडियो अच्छी लगे तो like करिएगा comment करिएगा share करिएगा channel को subscribe करिएगा thank you so much god bless